Hello and welcome to Online Adda For Study one for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है B.Ed Vs BTC मामले को लेकर, या फिर कहें B.Ed Vs BTC नहीं, B.Ed वर्सेस शिक्षा मित्र को लेकर। क्योंकि अब तक आपने B.Ed बनाम बीटीसी तो देखा था, लेकिन अब समय आ गया है B.Ed वर्सेस शिक्षा मित्रों का। क्योंकि आप जानते हैं कि B.Ed को लेकर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में काफ़ी लंबे समय से विवाद था। अब उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में उलटफेर को लेकर जानकारी आपके सामने है और ये जानकारी आपको जो भी दी जाएगी वो ऑफिशियल माध्यम से होगी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से जारी की गई ऑफिशियल कॉपी के बारे में। मुद्दा क्या है पहले समझ लो। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर विज्ञापन को जब जारी किया गया था उस समय पर B.Ed अभ्यर्थियों को प्राइमरी शिक्षक भर्ती में शामिल कर लिया गया था। उसके बाद मामला कट ऑफ को लेकर सुप्रीम कोर्ट में गया। वहीं पर सिंगल बेंच ने जब 40-45 दे दिया तो उसके बाद B.Ed को भी चैलेंज कर दिया गया। उस समय B.Ed वर्सेस शिक्षा मित्रों का मामला था, लेकिन उसमें B.Ed को शामिल करते हुए एनसीटीई के गजट को चैलेंज नहीं किया गया था। और भी बहुत सारी बातें थी जो कि B.Ed को लेकर वहाँ पे ज़्यादा नहीं रखी गई थी या फिर उन पे ज़्यादा सुनवाई नहीं हुई थी। सुप्रीम कोर्ट तक मामला गया और सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस यू यू ललित जी के माध्यम से टिप्पणी की गई, क्योंकि B.Ed को सिंगल बेंच में चैलेंज नहीं किया गया था और सिंगल बेंच के ऑर्डर आने के बाद चैलेंज किया गया था, तो ऐसे में B.Ed पर उन्होंने कोई फैसला नहीं दिया। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से हाल ही में दिए गए 3-4 ऑर्डर के बाद से अब B.Ed Vs BTC और B.Ed वर्सेस शिक्षा मित्रों का मामला एक बार फिर से शुरू हो चुका है। सारी जानकारी आपको रियल ऑथेंटिक मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, जिससे कि सबको सटीक जानकारी मिल सके। क्योंकि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर जिसका डर था वो हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जिस बात को लेकर जानकारी मैंने आपको 10 दिन पहले ही दे दी थी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से जारी किए गए ऑर्डर के आधार पर अब उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में शिक्षा मित्र एक बार फिर से एक्टिव हो चुके हैं और in the Supreme Court of India यानी कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर याचिका दाखिल कर दी गई है B.Ed को प्राइमरी शिक्षक भर्ती से बाहर करने के लिए। सवाल आपके मन में होगा कि इससे शिक्षा मित्रों को क्या फ़ायदा होगा। इससे शिक्षा मित्रों को ये फ़ायदा होगा जो उन्होंने याचिका के अंदर बताया, मैं आपको वही बता रहा हूँ। उनका कहना यह है कि B.Ed को प्राइमरी शिक्षक भर्ती से बाहर करते हुए शिक्षा मित्र और बीटीसी छात्रों को नौकरी दी जाए कट ऑफ को कम करते हुए। अगर आपको नहीं पता तो आपको जान लेना चाहिए कि गुड्डू सिंह बनाम अदर्स ने एक पिटीशन फाइल कर दी है स्टेट ऑफ यूपी के against Supreme Court of India में। मामला क्या है वो आप सभी पहले से जानते हैं। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर जो B.Ed अभ्यर्थियों को सम्मिलित किया गया था उसको लेकर यह याचिका लगभग 304 पेज की है।
और इसमें बहुत सारी ऐसी जानकारी है जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के लिए महत्वपूर्ण है, लेकिन मैं आपको वही बताऊंगा जो आपके ज़्यादा काम की है, क्योंकि 304 पेज तो मैं आपको पढ़कर नहीं बता सकता, वीडियो पाँच घंटे का हो जाएगा। फिलहाल मुद्दे पर आते हैं। मुद्दा आप सभी को देखने के लिए मिलता है पेज नंबर सात या आठ पे जाकर, और जब आप पेज नंबर सात पे आते हैं तो आपके सामने पूरा का पूरा मामला खुल जाता है कि आखिर ये मुद्दा क्या है। पहले नंबर पॉइंट के अंदर जानकारी दी गई जजमेंट को लेकर, जो कि यहाँ पर पारित किए गए थे सिंगल बेंच ऑफ अगर बात की जाए लखनऊ के माध्यम से। लखनऊ ने साठ पैंसठ को यहाँ से मोहर लगा दी थी डबल बेंच ने। उसके बाद मामला सुप्रीम कोर्ट में जाता है, सुप्रीम कोर्ट भी साठ पैंसठ में मोहर लगा देती है। अब इसी को लेकर यहाँ बताया गया है कि जो आपकी वैकेंसी निकाली गई थी वो किस रूल्स के आधार पर निकाली गई थी, आरटी एक्ट और भी बहुत सारी बातें हैं जो काम काम की मैं आपको वही बता रहा हूँ। अब शिक्षक बनने के लिए योग्यता क्या होती है, टीईटी क्वालिफाई करना होता है, साथ में आपको एटीआई देनी होती है जिसको असिस्टेंट टीचर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन के नाम से आप जानते हैं। उसके अंदर सम्मिलित होने के बाद में आप सभी शिक्षक भर्ती के लिए एलिजिबल होते हैं। उत्तर प्रदेश के अंदर भी जब एनसीटीई ने अपने रूल्स में अमेंड किया था, संशोधन किया था 2010 के अंदर, उसके आधार पर शिक्षा मित्रों को प्राइमरी शिक्षक भर्ती में बैठने के लिए टीईटी क्वालिफाई करना था। लेकिन इससे पहले भी कुछ हुआ था। इससे पहले हुआ था शिक्षा मित्रों को सहायक अध्यापक बनाया गया था, जिसकी जानकारी आपको नीचे देखने के लिए मिलेगी यहाँ पर। जैसा कि आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, शिक्षा मित्रों को असिस्टेंट टीचर बना दिया गया था, लेकिन असिस्टेंट टीचर जब उनको बनाया गया तो इसको लेकर मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में जाता है और उसके माध्यम से शिक्षा मित्र जो असिस्टेंट टीचर बने थे उनको यहाँ से उनके समायोजन को निरस्त कर दिया गया था, जिसको लेकर डिटेल में यहाँ पे जानकारी लिखी हुई है। इसको लेकर आप सभी यहाँ पे भी देख सकते हैं कि कोर्ट के अंदर चैलेंज किया जाता है और उसके बाद में मामला सुप्रीम कोर्ट तक जाता है और सुप्रीम कोर्ट तक जाने के बाद में शिक्षा मित्रों को एज ए असिस्टेंट टीचर के रूप में जो बनाया गया था उनको बाहर कर दिया जाता है। मैं आपको इसलिए पढ़कर नहीं बताऊँ क्योंकि ये सारी बातें आप पहले से जानते हैं, क्योंकि जिसने भी याचिका दाखिल करनी होती है उसको सारी डिटेल देनी होती है कि मामला आखिर शुरू कहाँ से हुआ था। तो यहाँ पे आप सभी के सामने जानकारी शिक्षा मित्रों के बारे में है, जैसा कि आपको देखने के लिए मिल जाएगा एक लाख अठहत्तर हज़ार शिक्षा मित्र person to be regularise in violation of law, यानी कि जो शिक्षा मित्रों को रेगुलर किया गया था वो कानून के उल्लंघन था, इसी के आधार पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने उनको निरस्त कर दिया था। अब वो कौन सा जजमेंट था वो आप जानते हैं कि आनंद कुमार जजमेंट के आधार पर एक लाख सैंतीस हज़ार शिक्षा मित्र were already appointed on the post of assistant teacher, those selection were quashed by the high court of upheld honourable court of Anand Kumar Yadav, यानी कि जो honourable supreme court of India के माध्यम से हाई कोर्ट के आदेश को माना था, जो कि आनंद कुमार यादव की याचिका पर दिया गया था, जिसमें एक लाख सैंतीस हज़ार शिक्षा मित्रों को जो समायोजन किया गया था उसको रद्द किया कर दिया गया था। अब आती है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती, जिसके आधार पर प्राथमिक के अंदर B.Ed अभ्यर्थी सम्मिलित हुए थे। अब यहाँ पे आप सभी के सामने काम की बातें ये हैं कि जो असिस्टेंट टीचर वैकेंसी निकाली गई थी उसमें आप सभी जानते हैं कि BTC plus DElEd plus शिक्षा मित्र प्लस B.Ed अभ्यर्थियों को यहाँ पे संशोधन के आधार पर सम्मिलित कर लिया गया था, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि 9/1/2018 को जो गवर्नमेंट ऑर्डर जारी किया गया था उसके आधार पर दो वैकेंसी देखने के लिए मिली, पहली अड़सठ हज़ार, दूसरी उनहत्तर हज़ार पाँच सौ। हालांकि यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, यहाँ उनहत्तर हज़ार प्लस अड़सठ हज़ार पाँच सौ होना चाहिए था, जो कि छोटी सी टाइपिंग मिस्टेक है। अब इसी को लेकर यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स लगाए गए थे एटीआई के अंदर 2018 में एज ए मिनिमम क्वालिफिकेशन सड़सठ परसेंट मार्क्स यहाँ पे देखने के लिए मिले थे। डेढ़ सौ में से अगर बात की जाए चालीस पैंतालीस जो कट ऑफ है वो लगाई गई थी, जो कि ओबीसी और यहाँ पे जनरल के लिए थी चालीस पैंतालीस। ये किस में थी? अड़सठ हज़ार पाँच सौ के अंदर। इसी तरीके से नीचे लिखा हुआ है जब यहाँ पे examination was held approximately three lakh eighty six thousand candidate यहाँ पे इंक्लूड होते हैं, जिसमें चालीस हज़ार शिक्षा मित्र भी क्वालिफाइड हो जाते हैं टीईटी के अंदर 2018 की बात की जा रही है। उसके बाद में सत्ताईस पाँच दो हज़ार अठारह को एटीआई यहाँ से कंडक्ट करवाई जाती है, जिसमें इकतालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन कैंडिडेट सेलेक्ट होते हैं, जिसमें चालीस पैंतालीस कट ऑफ पर चालीस हज़ार दो सौ छियानवे अभ्यर्थी सिलेक्ट हो जाते हैं। और अगर बात की जाए जो शिक्षा मित्रों के बारे में तो वो भी यहाँ पर जानकारी लिखी हुई है। लेकिन इसी तरीके से वहाँ पे B.Ed अभ्यर्थियों को कैंडिडेट के रूप में नहीं माना गया था, क्योंकि उस समय पर एनसीटीई ने B.Ed को अलाउ नहीं किया था। बाद में क्या होता है, बाद में 28 जून 2018 आती है और उसके बाद एनसीटीई B.Ed करने वाले अभ्यर्थियों को प्राइमरी शिक्षक भर्ती के रूप में एलिजिबल कर देती है। और उसके बाद में यहाँ पे जब B.Ed अभ्यर्थी जो एलिजिबल हो जाते हैं प्राइमरी के अंदर, तो उसके बाद में 1 दिसंबर 2018 को नोटिफिकेशन जारी किया जाता है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर B.Ed करने वाले अभ्यर्थियों को प्राइमरी शिक्षक भर्ती में एलिजिबल किया जाता है। और इकतीस एक दो हज़ार उन्नीस को कैंडिडेट जो यहाँ पे एलिजिबल होते हैं उसी को लेकर यहाँ लिखा हुआ है कि नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाता है सरकार के माध्यम से, जिसके आधार पर B.Ed अभ्यर्थियों को प्राइमरी शिक्षक भर्ती में एलिजिबल कर दिया गया यूपी के अंदर। लेकिन अब यहाँ से मुद्दे की बात शुरू हो जाती है डबल बेंच को लेकर। अब यहाँ पे क्या हुआ है, क्वेश्चनिंग ऑफ द नोटिफिकेशन अट्ठाईस छः दो हज़ार अठारह, the matter was listed before the honourable court चार दो दो हज़ार उन्नीस, which date honorable court was pleased to issue notification the matter. However, thereafter the matter never came for before hearing before the honorable court. Also lead petition in said petition were already selected and therefore they did not pursue the said matter. यहाँ पे उनका कहना है कि शिक्षा मित्रों के माध्यम से सिंगल बेंच में पिटीशन फाइल करके 2019 के अंदर चैलेंज कर दी, कर दिया गया था अट्ठाईस छः दो हज़ार अठारह के नोटिफिकेशन को लेकर, जिसके बारे में जानकारी ऑनरेबल हाई कोर्ट के माध्यम से भी दी गई है और इसी के आधार पर उन्होंने अपना जो जजमेंट है वो दे दिया था। यहाँ पे Ravi Kumar versus state of UP को लेकर भी यह लिस्टेड किया गया है, जो कि संबंधित था 2019 का ऑर्डर था इकतीस एक दो हज़ार उन्नीस के बारे में, ठीक है। इसी को लेकर नीचे और भी जानकारी दी गई है। अब यहाँ मामला ये है कि देवेश वर्मा जो याचिका दाखिल की गई थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, देवेश शर्मा माफ़ कीजिए, यूनियन ऑफ इंडिया, इसमें क्या ऑर्डर दिया गया था? इसमें ऑर्डर ये था 11 अगस्त 2023 को कि 28 छः 2018 का जो नोटिफिकेशन है उसको रद्द कर दिया जाता है। यहाँ पे भी टाइपिंग मिस्टेक है जिसको लेकर ठीक करना होगा। अब इसमें क्या हुआ था, इसमें B.Ed कैंडिडेट अपीयर किए गए थे शिक्षक बनने के लिए, वो भी इलीगल हो जाते हैं। यहाँ पे उनके माध्यम से अब मांग की गई है कि जो 28 छः 2018 का नोटिफिकेशन रद्द किया गया उसके आधार पर जो भी यहाँ पर टीचर्स बने वो पूरे तरीके से इलीगल हो जाते हैं। Person who has B Ed qualification has been trained in part of teaching to secondary and higher secondary level of student. He is not accept to impart training primary level student. It is further held by the honorable court. Moreover, the inclusion of B.Ed candidate for primary classes in the teeth of several decision of court. यानी कि कोर्ट के माध्यम से पहले भी इस मुद्दे पर कई बार अलग-अलग फैसले देखने के लिए मिले हैं कि B.Ed को प्राइमरी शिक्षक भर्ती में शामिल करना रूल्स, इसके अलावा जो आरटी एक्ट है उसके खिलाफ है। नीचे लिखा हुआ है diploma in elementary education and not B.Ed is the proper qualification primary school, यानी कि जो B.Ed है वो प्रॉपर प्राइमरी स्कूल के लिए नहीं बना है। इसी तरीके से और भी बहुत सारी बातें यहाँ लिखी हुई हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने अपने ऑर्डर के अंदर कही हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने B.Ed को लेकर बहुत सारी नेगेटिव बातें की थी, जैसे कि पेडागॉजिकल स्किल्स ना होना, प्राइमरी के लिए B.Ed एलिजिबल ना होना, डीएलएड और B.Ed को एक न मानना, समान न मानना और ना ही उच्च डिग्री मानना। अलग अलग टाइप ऑफ डिग्री के माध्यम से यहाँ बात की गई है और इसीलिए यहाँ पर देवेश शर्मा वाले ऑर्डर को लेकर जगह जगह पर जानकारी है। अब ये तो बात हो जाती है इसको लेकर, लेकिन अब यहाँ लिखा है that that as a consequence of the aforesaid judgment appointment of B.Ed candidate made after 28/6/2018 on the post of primary teacher on the basis of notification date 28/6/2018 are avoid अब into same has been quashed by the honourable high court. यानी कि 28/6/2018 के नोटिफिकेशन के आधार पर B.Ed अभ्यर्थी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर एलिजिबल किए गए थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से इस नोटिफिकेशन को रद्द कर दिया गया है। That in the present proceeding petitioner applicant has questioned at the percentage of qualifying marks fixed by the respondent as a 60% of reserve category, 65% as a unreserved category। यानी कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर जो कट ऑफ लगाया गया था 60-65% उसी को लेकर यहाँ बात की गई है। लेकिन जब उससे पहले वैकेंसी निकाली गई थी उसमें 40-45 लगाया गया था, जिसको लेकर यहाँ पे बताया गया है। फिलहाल मुद्दे की बात यह है कि अब शिक्षा मित्रों के माध्यम से इस मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में पिटीशन फाइल कर दिया गया है। इस पिटीशन के अंदर मांग क्या की गई वो आपको समझ लेनी है। मांग यह है कि एनसीटीई ने 28/6/2018 को जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसके आधार पर B.Ed कैंडिडेट को यहाँ पे एलिजिबल किया गया। जब B.Ed कैंडिडेट इसमें एलिजिबल होते हैं तो उसके बाद में आप जानते हैं कि एटीआई 2018 के अंदर 2019 के अंदर कट ऑफ में थोड़ा बदलाव देखने के लिए मिलता है। हालांकि दोनों के क्वेश्चन के पेपर के अंदर और पैटर्न के अंदर अलग-अलग डिफरेंस भी था, जिसको लेकर मैंने आपको कई बार उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में बताया भी था कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ उनहत्तर हज़ार के अंदर। लेकिन यहाँ B.Ed अभ्यर्थियों को लेकर शिक्षा मित्रों ने मुद्दा बनाया है कि B.Ed को शामिल कर लेने के बाद से जो कट ऑफ है वो साठ पैंसठ किया गया, क्योंकि B.Ed कैंडिडेट की संख्या बहुत ज़्यादा थी। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से अट्ठाईस छः दो हज़ार अठारह के नोटिफिकेशन को रद्द कर दिया गया है, तो उसके आधार पर अब जो B.Ed करने वाले अभ्यर्थी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में चैलेंज हुए हैं वो इल्ली मतलब इलीगल तरीके से नौकरी कर रहे हैं, ऐसा मैं नहीं, ऐसा कहना है इस याचिका के अंदर। ये याचिका जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा कि बहुत लंबी है, अगर आप चाहें तो इसको खुद से पढ़ सकते हैं, लेकिन जो काम की बात है मैं आपको यहाँ बता दूँ। इसी को लेकर पॉइंट नंबर 30 के अंदर उनके माध्यम से जानकारी दी गई कि 2018 के अंदर जो वैकेंसी निकाली गई थी एटीआई यानी कि असिस्टेंट टीचर रिक्रूटमेंट को लेकर बात की गई है। इसी के अंदर अगर बात की जाए तो एक लाख सात हज़ार एटीआई में क्वालिफाई किए थे, जो कि चालीस पैंतालीस की बात की जा रही है ना, मतलब कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ की वैकेंसी की बात हो रही है, 2018 में वो भी निकाली गई थी। लेकिन इसको लेकर जब एक लाख सात हज़ार ए टी आई के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं तो उसमें से इकतालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन यहाँ से एलिजिबल हो जाते हैं। इसमें अगर बात की शिक्षा मित्रों के बारे में तो आठ हज़ार पाँच सौ अठासी शिक्षा मित्र चयनित हो जाते हैं। इसी तरीके से उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर चार लाख नौ हज़ार पाँच सौ तीस अभ्यर्थी पार्टिसिपेट करते हैं, जिसमें एक लाख छियालीस हज़ार अभ्यर्थी क्वालिफाई होते हैं और साठ पैंसठ कट ऑफ लगाए जाने के बाद से पैंतालीस हज़ार शिक्षा मित्र तो इसमें बैठते हैं, लेकिन क्वालिफाई मात्र आठ हज़ार अठारह शिक्षा मित्र ही होते हैं। तो that the fluctuation cut off marks sixty percent of reserve category, sixty five percent of unreserved category was affirmed by the honourable court on the plea of the respondent the owing to the involvement of B.Ed candidate as a consequence of the notification अट्ठाईस छः दो हज़ार अठारह NCT number of participate increase in the selection process ATI 2019। यानी कि उनका कहना यह है कि B.Ed कैंडिडेट को शामिल करने के बाद से जो कैंडिडेट की संख्या बढ़ गई, जिसकी वजह से यहाँ पे कट ऑफ भी बढ़ाना पड़ा। अब इसी को लेकर उनके माध्यम से सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की तरफ से बताया गया कि जितने ज़्यादा कैंडिडेट होंगे उतनी ही ज़्यादा मेरिटोरियस अभ्यर्थी यहाँ सिलेक्ट होंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर चार लाख अभ्यर्थी सम्मिलित होते हैं, एक लाख छियालीस हज़ार क्वालिफाई हो जाते हैं, और अगर कट ऑफ चालीस पैंतालीस होता तो निश्चित तौर पे इसमें लगभग दो लाख के आसपास अभ्यर्थी सम्मिलित होते, मतलब चयनित हो जाते साठ पैंसठ चालीस पैंतालीस पर, तो उनके लिए चयनित कर पाना और भी ज़्यादा मुश्किल होता। और अगर दो लाख अभ्यर्थी यहाँ से चयनित हो जाते तो शिक्षा मित्रों का जो नंबर था वो और बढ़ जाता। लगभग जो यहाँ पर आठ हज़ार के आसपास चयनित हुए थे उनकी संख्या बढ़कर कम से कम कम से कम पच्चीस या तीस हज़ार हो जाती, जिसको लेकर जानकारी यहाँ पर भी लिखी हुई है। अब इसी को लेकर उन्होंने अब चैलेंज कर दिया है, चूँकि B.Ed अभ्यर्थी प्राइमरी शिक्षक भर्ती के अंदर एलिजिबल नहीं है, तो उनका कहना यह है कि जो B.Ed कैंडिडेट हैं उनको उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से बाहर निकाल दिया जाए और उसके बाद में जो सीटें खाली होती हैं उस पर मेरिट को डाउन करके सीटों को भरा जाए। अब जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि ये बहुत लंबा ऑर्डर है, मैं इसको पूरा पढ़कर नहीं बता पाऊँगा। अब मुद्दे की बात पे आ जाते हैं जिससे कि आपको काम की बात पता चल जाए। अगर आपके मन में कभी भी लगे, अगर आप कहेंगे कि सर आप इस पर एक वीडियो बना दीजिए पूरा का पूरा 300 पेज को लेकर, तो मैं कोशिश करूंगा कि एक से डेढ़ घंटे के अंदर कंप्लीट कर दिया जाए, लेकिन जब आप कहेंगे तभी बनाया जाएगा। कमेंट करना और शेयर कर देना। तो जैसा कि मैंने आप सभी को पहले ही बताया था कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर अब शिक्षा मित्र फिर से एक्टिव हो चुके हैं बड़े उलटफेरी के लिए। मांग यही है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में B.Ed छात्रों की नियुक्ति को रद्द कर दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। B.Ed करने वाले अभ्यर्थियों की संख्या चालीस से बयालीस हज़ार है। इन सभी B.Ed छात्रों को बाहर करके कट ऑफ चालीस पैंतालीस पर नए सिरे से भर्ती कराए जाने की मांग है। इस बात का डर मैंने आपको पहले ही बताया था कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में एक बार फिर से मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में जाएगा। अब किसकी जीत होगी किसकी हार होगी इसको लेकर मैं अभी कुछ भी कहने के लिए तैयार नहीं हूँ, क्योंकि अभी तक इस मामले पर कोई सुनवाई नहीं हुई है। अभी सिर्फ याचिका दाखिल हुई है। इस याचिका के आधार पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में जब पहली सुनवाई शुरू होगी उसके बाद ही चीज़ें स्पष्ट होंगी। ये कहीं ना कहीं झटका है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर भी, क्योंकि जब उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की बात आती है तो उनहत्तर हज़ार के अभ्यर्थी कहते हैं कि हमें कुछ नहीं होगा, सरकार हमें बचा लेगी। ऐस, ऐसा ही कुछ उनहत्तर हज़ार से पहले, माफ़ कीजिए, ऐसा ही कुछ B.Ed Vs BTC से पहले B.Ed अभ्यर्थी भी कहते थे कि B.Ed कभी बाहर नहीं होगा। अब जो हुआ उसको लेकर ना तो सरकार कुछ बोल रही है ना एनसीटीई कुछ बोल रही है। और मैंने आप सभी को कहा भी था कि आप लोग तैयार रहिएगा कि ये मामला बहुत ज़्यादा गंभीर होने वाला है। क्या होगा क्या नहीं ये तो भविष्य में छुपा हुआ है, लेकिन वर्तमान में क्या हो रहा है वो आप सभी के सामने है। फिलहाल ये हो जाती है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर एक बड़ी और लेटेस्ट अपडेट कि मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में चैलेंज कर दिया गया है B.Ed को बाहर करने के लिए। कौन-कौन से तथ्य लगाए गए मैंने आपको छोटे से वीडियो बताने की कोशिश की है, क्योंकि 340 पेज के ऊपर जो लिखी बातें हैं आपको इतने छोटे वीडियो में नहीं बताई जा सकती। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.